प्यारे दोस्तों को मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूं आप सबके अपने चैनल day today learning पर। तो दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं SSCGD 2022-23 के लिए Gk Gs का mock test नंबर 21। दोस्तों जो कि आपके आने वाले एग्जाम SSCGD के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को स्किप स्किप बिल्कुल ना करें दोस्तों और वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि दोस्तों ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही बहुत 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 ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों हम लोग इस वीडियो का शुरुआत करते हैं। दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? ऑप्शन नंबर ए है अट्ठाईस, बी है बारह, सी है चौदह या डी है छः। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अट्ठाईस। तो दोस्तों खोपड़ी में टोटल हड्डी जो होती है हमारे स्किल्स स्केल स्केल सिस्टम जो अराइवल होता है उसके अंदर टोटल अट्ठाईस हड्डियाँ होती है। ठीक है दोस्तों। और चेहरे चेहरे में दोस्तों कितनी हड्डी होती है? चेहरा में दोस्तों, तो चेहरा में दोस्तों हमारी हड्डी होती है वो है चौदह। और दोस्तों कान, कान में दोस्तों कितनी हड्डी होती है हमारे? तो कान में दोस्तों हमारी हड्डी होती है छः। कपाल दोस्तों, कपाल में कितनी हड्डी होती है दोस्तों? कपाल यानी कि सिर में कितनी हड्डी होती है दोस्तों? तो कपाल में जो हड्डी होती है होती है हमारी आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जठर रस का पीएच मान कितना होता है? दोस्तों पीएच मान मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन या पोटेंज ऑफ हाइड्रोजन। तो दोस्तों जठर रस का पीएच मान जो होता है वो होता है हमारा तीन। दोस्तों पीएच मान दोस्तों जल, जल का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? तो सात होता है। उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? सात होता है। पीएच सात से ऊपर के जिसका भी पीएच वैल्यू होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? क्षारीय कहते हैं। सात से नीचे जिसका पीएच वैल्यू होता है उसको हम लोग अम्लीय कहते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की? यह दोस्तों लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की? ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों उन्नीस सौ चार, ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों उन्नीस सौ पाँच, ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों सॉरी ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों उन्नीस सौ दो, ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों उन्नीस सौ तीन। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि उन्नीस सौ पाँच। दोस्तों उन्नीस सौ पाँच में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया और दोस्तों उन्नीस सौ ग्यारह में फिर से बंगाल को मिला लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे पादप वर्ग का उभयचर कहा जाता है? ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, थैलोफाइटा या टेरिडोफाइटा। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ब्रायोफाइटा। दोस्तों ब्रायोफाइटा को पादप वर्ग का उभयचर कहा जाता है। दोस्तों जिम जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म क्या होता है दोस्तों? तो ये मध्यम मध्य आकार का मध्यम आकार का पेड़ होता है दोस्तों, मतलब न ज़्यादा बड़ा होगा न ज़्यादा छोटा होगा। दोस्तों थैलोफाइटा, थैलोफाइटा क्या होता है? तने और इस तो दोस्तों इसके तने और पत्ती जो होती है और अन्य सभी पौधों से भिन्न होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तमिल कवियों के तीसरे संगम की पीठ कहाँ थी? कांची, तंजौर, मदुरै या उरे उरैयूर। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मदुरै। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जा सकती है? Option number A article 61, option number B article 60, option number C article 59, option number D यानी कि अनुच्छेद बासठ। तो दोस्तों भारतीय संविधान, भारतीय जो राष्ट्रपति होता है उसमें महाभियोग लगाई जाती है आर्टिकल इकसठ के तहत। दोस्तों इसका एक ट्रिक जो हम लोगों ने बहुत पहले कराया था दोस्तों, पकानी काको दुयोदशम, यानी कि दोस्तों दसम लास्ट में आता है म, म से होता है महाभियोग, महाभियोग दोस्तों आता है इकसठ में। दोस्तों अगर आपने इस ट्रिक को नहीं देखा हो तो प्लीज़ इस ट्रिक को देख लें दोस्तों, एक मिनट का ट्रिक है और एक मिनट में दोस्तों आपके, आपके आर्टिकल, राष्ट्रपति के आर्टिकल के बारह क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। दोस्तों साठ जो है वो, वो, वो हमारा किस आर्टिकल से संबंधित है? तो दोस्तों आर्टिकल साठ जो होता है वो होता है हमारा शपथ, शपथ, शपथ से संबंधित है। दोस्तों इसके अलावा फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन जो है वो किस चीज़ से संबंधित है? तो दोस्तों फिफ्टी नाइन जो है वो कार्यकाल से संबंधित है राष्ट्रपति का। दोस्तों जो सिक्सटी टू होता है वो किस चीज़ से संबंधित है? तो सिक्सटी टू दोस्तों चुनाव से संबंधित है, चुनाव कैसा होता है राष्ट्रपति का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाजनपदों में गृहपति द्वारा राजा को उनकी फसलों से भुगतान किया जाने वाला कर किस नाम से जाना जाता था? भागा, बाली, चौथ या सरदेशमुखी। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भागा होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मलेरिया रोग में किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? दोस्तों अमीबा प्रोटो, अम, अमीबा प्रोटी, प्रोटी, प्रोटियस, बी नंबर में है दोस्तों नोक्टी, नोक्टिलुआ, नोक्टिलुआ स्किन, स्किन क्लियंस, सी नंबर में है दोस्तों प्लाज्मोडियम, डी नंबर में है दोस्तों एंटामीबा या हिस्टोलिटा। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों आप लोग अपना दिमाग लगाइए कि इसमें इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। मलेरिया रोग किस प्रोटोजो, प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा प्लाज्मोडियम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? ऑप्शन नंबर ए विनिमय का माध्यम, ऑप्शन नंबर बी मूल्य का संग्रहण, ऑप्शन नंबर सी कीमतों का स्थित स्थिरीकरण, ऑप्शन नंबर डी मापन की इकाई। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कीमतों का स्थिरीकरण। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दो दिसंबर 2022 को पैंसठवें राष्ट्रीय सिनो निशानेबाजी चैंपियनशिप में किसने दोहरा स्वर्ण जीता? ऑप्शन नंबर ए है चिराग शेट्टी, बी है आ, संजीत सरबजोत सिंह, सी है सागर डांगी, डी है डीपी मन्नू। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर है वो होगा हमारा सरबजोत सिंह, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, लोदी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन नंबर ए है इब्राहिम लोदी, बी है सिकंदर लोदी, सी है बहलोल लोदी, या डी है खिज्र खां। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा बहलोल लोदी। बहलोल लोदी के द्वारा दोस्तों लोदी वंश की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, राजेंद्र प्रथम निम्नलिखित में से किस चोल राजा का पुत्र था? राजराज प्रथम, वीर राजेंद्र, विजय विज विजयालय या गंधा गंधारादित्य। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा राजा राजराज प्रथम। राजराज प्रथम यानी कि राजेंद्र प्रथम जो है राजराज प्रथम का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में कौन सी जनजाति राज्य केंद्र शासित प्रदेश सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों भोटिया उत्तराखंड, बी है दोस्तों जारवा लक्षद्वीप, सी है दोस्तों भूटिया सिक्किम, या डी है दोस्तों हाजोंग असम। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर है वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जारवा लक्षद्वीप। दोस्तों इसके अलावा हम लोग बात करते हैं भोटिया। तो दोस्तों भोटिया जनजाति कहाँ की है? तो दोस्तों जो भोटिया जनजाति है वो वो होती, वो होती है हमारी तिब्बत की। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं हम लोग भूटिया, सॉरी दोस्तों भूटिया, भूटिया कहाँ की जनजाति है? तो दोस्तों भूटिया जो है वो तिब्बत की जनजाति है। भूटिया दोस्तों तो ये उत्तराखंड की जनजाति है। और दोस्तों हा, हाजोंग, हाजोंग दोस्तों कहाँ की जनजाति है? तो हाजोंग असम की जनजाति है। जो जारवा है वो लक्षद्वीप की जनजाति जो है बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि ये वाला क्वेश्चन जो है बिल्कुल हमारा गलत है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2022 में बल बलविंदर सफरी का निधन हो गया। वह एक प्रसिद्ध थे गायक, शास्त्रीय नर्तक, राजनेता या वकील। तो दोस्तों वो क्या थे? तो दोस्तों वो जो थे एक प्रसिद्ध गायक थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारत में अंतिम ऋणदाता कौन होता है? मतलब कि दोस्तों भारत में सबसे फाइनल लोन कौन देता है? तो दोस्तों एसबीआई देता है या आरबीआई देता है या नाबार्ड देता है या सेबी देता है। तो दोस्तों भारत में फाइनल जो लोन होता है वो आरबीआई देता है, मतलब कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। दोस्तों एसबीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? State bank of India. दोस्तों इसका स्थापना कब हुआ था दोस्तों? तो इसका स्थापना हुआ था 1955 में। एसबीआई का पुराना नाम क्या था दोस्तों? तो imperial imperial bank of India. अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, पृथ्वी के द्रव्य पदार्थों के घनीभूत होने से बनी चट्टानों को क्या कहते हैं? अवसादी चट्टान, रूपांतरित चट्टान, आग्नेय चट्टान या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आग्नेय चट्टान। दोस्तों जो पृथ्वी के अंदर से जो मैग्मा निकलता है उससे हम लोग का आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, एक छ-, एक घर की छत से धरातल की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी। गिराने, इसके गिराए जाने के तत्काल बाद यह जब यह ठीक आधे रास्ते पर होगा, सी नंबर में है दोस्तों धरातल को स्पर्श करने से तत्काल पहले, या डी नंबर में है दोस्तों धरा, यह धरातल को स्पर्श करता है तब। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, एक लेंस द्वारा निर्मित प्रतिबिंब क्या कहलाता है जब स्क्रीन पर प्रतिक्षेपित किया जा सकता है? दोस्तों वस्तुनिष्ठ या काल्पनिक प्रतिबिंब या आभासी प्रतिबिंब या वास्तविक प्रतिबिंब। तो दोस्तों किसी भी वस्तु, किसी भी प्रतिबिंब को जब हम लोग पर्दे पे प्राप्त कर लेते हैं उसे हम लोग कहते हैं वास्तविक प्रतिबिंब। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, हम राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन को मनाते हैं? 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर, 31 अक्टूबर या 1 नवंबर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी 31 अक्टूबर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? दोस्तों भीमताल, वुलर, डल या लोटक। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वुलर झील। दोस्तों वुलर झील जो है वो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। तो दोस्तों आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा? अगर आप लोग को ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।